Hello everyone, food from home में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे मुरमुरे के लड्डू। ये बहुत ही टेस्टी होता है और सभी को बहुत पसंद आता है, बच्चों को तो खासकर। तो आइए बनाते हैं। मुरमुरा लड्डू बनाने के लिए थ्री टू वन का रेशियो होना चाहिए। आप कोई भी बर्तन सेट कर ले, कप, कटोरी, कोई भी बोल। तीन कप मुरमुरा, एक कप गुड़। बट हम यहाँ पे लड्डू को कम मीठा बना रहे हैं तो मुरमुरे की क्वांटिटी को हमने बढ़ा ली है। जिस बोल से हमने गुड़ लिया है उसी बोल से हमने छः बोल मुरमुरा ले लिया है और एक बोल गुड़ ले लिया है। मुरमुरे को ड्राई रोस्ट कर लेते हैं, तभी हमारा लड्डू टेस्टी और कुरकुरा बनेगा। तो हमने कढ़ाई गरम कर लिया है, अब इसमें हम मुरमुरा डाल देते हैं। फ्लेम को लो कर देंगे। लो फ्लेम पे इसे हम दो मिनट तक रोस्ट कर लेते हैं। इसे हमें कंटिन्यू चलाते रहना है। दो मिनट हो गया है, गैस को ऑफ कर देते हैं। आपको हम चेक करके दिखाते हैं। ये देखिए कितना क्रंची इसमें से आवाज़ आ रहा है। आप इसे तोड़ के भी चेक कर सकते हैं। अब इसे हम एक बर्तन में निकाल लेंगे और सेम कढ़ाई में हम गुड़ डालेंगे। फ्लेम को हमने लो रखा है। अब इसमें हम दो से तीन चम्मच थोड़ा सा हम पानी डाल देते हैं और इसे भी हम चलाते रहेंगे। गुड़ को हमने छोटे टुकड़ों में तोड़ लिया है जिससे गुड़ जल्दी से मेल्ट हो जाए। गुड़ मेल्ट हो गया है। अब फ्लेम को हम लो टू मीडियम कर देंगे और इसे हम पका लेंगे। गुड़ में अच्छा बबल्स, अच्छा झाग आ रहा है, कलर भी चेंज होने लगा है। अब इसे हम चेक कर लेते हैं। तो एक बोल में हम पानी लेंगे और कुछ ड्रॉप हम गुड़ के डाल देते हैं। कुछ सेकंड इसे ठंडा होने देते हैं। ठंडा हो गया है, आपको दिखाते हैं निकाल के। ये देखिए अब ये बहुत सॉफ्ट है, तो इसे हम गुड़ में मिक्स कर देते हैं और इसे हम एक मिनट और पकाएंगे। गुड़ को हमें बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, नहीं तो लड्डू जो है बहुत ज़्यादा हार्ड हो जाएगा। फिर इसे हम चेक कर लेते हैं। तो एक बोल में पानी लेंगे और कुछ ड्रॉप हम डाल देते हैं। इसे कुछ सेकंड ठंडा होने देते हैं। फ्लेम को हम लो कर देते हैं। चेक कर लेते हैं, ठंडा हो गया है। ये देखिए जम गया है। इसे तोड़ के दिखाएंगे तो ये टूट रहा है। एक और आपको दिखा देते हैं।
ये देखिए, बिल्कुल परफेक्ट है। इससे ज़्यादा हमें नहीं पकाना है, नहीं तो हमारा लड्डू हार्ड हो जाएगा। अब मुरमुरे को, पफ राइस को हम इसमें मिक्स कर देंगे। ये प्रोसेस हमें बहुत जल्दी फटाफट करना है। इसे हमें ठंडा होने नहीं देना है, फटाफट करना है। गरम गरम में ही लड्डू बनाया जाता है, तभी लड्डू अच्छे से बन के तैयार हो, होता है। तो इसे हम फटाफट मिक्स करेंगे और गरम गरम में ही लड्डू बना के तैयार करेंगे। गैस को ऑफ़ कर देते हैं और इसे हम नीचे उतार लेंगे। अगर आपको मुरमुरे की लड्डू बनाते समय हाथ जल रहा है, आप एक थाली लें, उसे ऑयल या घी से ग्रीस कर लें और उस पर अच्छे से फैला लें। फैला के अच्छे से सेट कर लें। इस तरीके से आपकी मुरमुरे की पट्टी तैयार हो जाएगी। अब हम फटाफट लड्डू बना लेते हैं। तो हाथ में थोड़ा सा पानी लगाएँगे और जितना बड़ा हमें लड्डू बनाना है उतना पोर्शन लेंगे और फटाफट लड्डू बनाते जाएँगे। अगर आपके घर में कोई मेंबर हो तो आप उनकी हेल्प ले सकते हैं, जिससे गरम-गरम लड्डू फटाफट बन के तैयार हो जाए। इसी तरीके से हम सारे लड्डू तैयार कर लेंगे। Puffed rice मुरमुरे की लड्डू तैयार है। इसे आप ठंडा करके एयर टाइट कंटेनर में रख के एक से दो महीने तक आप खा सकते हैं। कैसी लगी आपको हमारी ये रेसिपी? अगर आपको हमारी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.